Welcome back to the Gujarati chess zone. दोस्तों, मैं धर्मेंद्र मोजीरा आप सबका स्वागत करता हूं। दोस्तों, यहाँ पे हम स्कैंडिनेवियन डिफेंस के सारे वेरिएशन देख चुके हैं। आज हम देखेंगे आज से danish gambit. दोस्तों, गैम्बिट लाइन इसलिए खेली जाती है कि जल्दी से जल्दी आपके पीसेस डेवलप हो जाए और आप अटैकिंग से खेल सकें। danish gambit वाइट से खेली जाती है। ई फोर danish gambit का फर्स्ट मूव ये है ई फोर। सबसे पहले मैं इंट्रो कराना चाहूँगा danish gambit के बारे में, क्या होता है danish gambit. तो ई फोर सबसे पहले सेंटर कंट्रोल करता है और ब्लैक खेलता है जब ई फाइव, तभी आप danish gambit खेल सकते हो। बाकी दूसरी लाइन के लिए आपको अलग से तैयारी करनी पड़ेगी, जिसके तैयारी के लिए मैं वीडियो आपको शेयर करता रहूँगा। बहुत सारे वीडियो बनाने हैं मुझे। तो ई फोर ई फाइव के बाद सेंटर कंट्रोल दोनों का हो गया। नॉर्मल अगर आप खेलना चाहो तो नाइट एफ थ्री या फिर बिशप सी फोर ऐसे ऐसे मूव कर सकते हो। यहाँ पे मैं रिकमेंड करूंगा डी फोर, जल्दी से आप इसको डेवलप करो। डी फोर करने से सेंटर पे कंट्रोल भी हो रहा है और आपके दोनों बिशप ओपन हो गए हैं। इसके बाद E takes D four, black अगर ये पॉन मारता है तो एक और सरप्राइज मूव है आपके लिए सी थ्री। सी थ्री में डी टेक्स सी थ्री, अगर वो डी टेक्स सी थ्री नहीं लेता है तो नेक्स्ट मूव में आप उसका पॉन मार के सेंटर में कर सकते हो। तो डी टेक्स सी थ्री, यहाँ पे आपको खेलना है bishop C four, one more surprise move. Two pawn sacrifice इसमें होता है, दो दो पॉन सेक्रीफाइस, लेकिन after C takes B two, bishop takes B two, ये स्ट्रक्चर होता है danish gambit का। आप देख सकते हो कि ब्लैक के सारे पीसेस अपने घर में ही है और व्हाइट के दोनों बिशप डेवलप हो चुके हैं। नाइट, क्वीन और ये नाइट, सारे पीस जल्दी से एक्शन में आ सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं danish gambit के कुछ गेम्स मैं आपको दिखाऊंगा। गेम्स के बाद आप अपनी ओपनिंग तैयार कीजिए। ओपनिंग में आपको अलग अलग मूव्स लिखने हैं, जैसे कि पूरी गेम ही मैं लिखा दूंगा ई फोर ई फाइव, और ये स्ट्रक्चर आने के बाद after bishop into B two, यहाँ पे अलग अलग मूव्स होते हैं। जैसे कि इस लाइन में अगर ब्लैक ने क्वीन जी फाइव खेला तो क्वीन जी फाइव ये इतनी मतलब पावरफुल मूव नहीं है, जो भले ही जी टू पे अटैक कर रहा है, लेकिन इसका रिप्लाई आपको क्या देना है। क्वीन जी फाइव के बाद आपको खेलना है नाइट एफ थ्री। आप अलग अलग इसमें ऑप्शन में बुक में लिख सकते हो कि फिफ्थ मूव, मतलब वाइट ने अगर ब्लैक ने अगर fifth move queen G five किया तो आपको क्या खेलना है, और उसके बाद में आप आगे आगे वेरिएशन अपने बुक में बना सकते हो। तो यहाँ पे देखिए नाइट एफ थ्री के बाद अगर ब्लैक ने ये पॉन ले लिया क्वीन टेक्स जी टू, तो यहाँ पे बहुत ही जबरदस्त अटैक हो रहा है rook G one after queen H three. Queen H three के बाद यहाँ आप टू मिनट वीडियो पुश करके अपना मूव देखिए कि क्या बेस्ट मूव होना चाहिए। दो मिनट वीडियो पुश करके आप देख लीजिए। ओके, आपने सोचा होगा कि bishop takes G seven pawn लेके हम अपना पॉन जो है रिकवर कर सकते हैं, लेकिन मैं आपको बताऊंगा best move bishop takes F seven check, bishop sacrifice, after king takes bishop, simple fork आ रहा है नाइट जी फाइव और आप क्वीन जीत जा रहे हैं। तो यहाँ पे बिशप टेक्स एफ सेवन में king takes F seven not possible. तो पहले मूव ऑर्डर चेंज करना है, bishop takes, not bishop into G seven, पहला bishop into F seven check, after king D eight, king D eight के बाद रुक सैक्रिफाइस करना है, रुक टेक्स जी सेवन। अगर बिशप टेक्स जी सेवन करते हैं, बिशप टेक्स जी सेवन करते हैं तो bishop into G seven simple आपको रुक भी मिलेगा और नेक्स्ट मूव में शॉर्ट टाइम में आप चेकमेट कर सकते हो। तो ये थी जो पहली गेम, इसमें बहुत ही किंग साइड ही अटैक है। चलिए दूसरी गेम आप देखते हैं, E four, E five, D four, E takes D four, C three, D takes C three, bishop C four, pawn takes pawn, bishop takes B two. ये पोजीशन हर एक danish gambit में ज्यादातर आती है, पर यहाँ के बाद हमने अल्टरनेट मूव देखे। यहाँ पे अगर ब्लैक चेक दे रहा है, ब्लैक सोच रहा है कि मैं दो पॉन प्लस हूँ तो जल्दी से जल्दी पीसेस को एक्सचेंज कर लेता हूँ। After B B four plus आपको नाइट डी टू इंटरपोज करना है, क्वीन जी फाइव। यहाँ पे ब्लैक एक और एक्सचेंज के लिए आ रहा है कि बिशप और क्वीन सभी एक्सचेंज हो जाए पीसेस। तो यहाँ पे नाइट जी वाला एफ थ्री क्वीन पे अटैक करना है, क्वीन टेक्स जी टू। अब देखो बहुत ही ब्रिलियंट मूव आएंगे बाद में, after queen takes G two rook G one. और यहाँ वाइट अगर ब्लैक सोचता है कि मैं बिशप टेक्स नाइट करूं और पीस प्लस हो जाऊंगा तो not possible. Bishop takes knight में आपको यहाँ वीडियो पुश कर करके बेस्ट मूव ढूंढना है दोस्तों, बहुत ही बेस्ट मूव ढूंढ के बताइए मुझे। अब मैं बताता हूँ बिशप टेक्स, ना तो नाइट टेक्स बिशप हो सकता है क्योंकि क्वीन टेक्स रुक चेक आ रहा है, ना तो क्वीन टेक्स बिशप हो सकता है क्योंकि queen takes F three move है। तो यहाँ पे एक सरप्राइज मूव है king D king E two. After king E two न तो आपको किंग से बिशप मारना है और ना ही क्वीन से। एक मूव वेटिंग मूव है यहाँ पे queen H three. Queen H three के बाद अब क्वीन इंटू डी टू और यहाँ वाइट क्लियरली एडवांटेज में और प्लस भी है। नाइट एफ सिक्स के बाद bishop sacrifice, bishop takes F seven, फिर वही चाल है। अगर किंग टेक्स बिशप किया तो नाइट जी फाइव फोर का रहा है। बिशप इंटू एफ सेवन इसमें बहुत बार आता है danish gambit में, क्योंकि दोनों बिशप किंग साइड अटैक करते हैं दोस्तों। आफ्टर किंग डी एट यहाँ आपको क्या खेलना है, simple rook takes G seven, knight takes E four. ये एक ब्लंडर मूव है। अब आप वीडियो पुश करके अपनी बेस्ट मूव ढूंढ के मुझे बताइए दोस्तों। मेरे हिसाब से सबसे बेस्ट मूव क्वीन सेक्रीफाइस है, queen G five check. After knight takes G five, bishop F six checkmate. तो ये थी danish gambit की दूसरी गेम। दोस्तों हम एक और गेम देखेंगे और इस गेम में आपको कुछ ऐसा देखने को मिलेगा कि ब्लैक के पीसेस, मतलब ब्लैक पॉन भी ले लेता है और कैसलिंग करके पूरा डेवलप भी हो जाता है, फिर भी वाइट विनिंग है। कैसे हो रहा है देखिए, E four, E five, bishop sorry D four, E takes D four, C three, D takes C three, bishop C four, pawn takes pawn और बिशप इंटू बी टू। यहाँ पे बिशप चेक। इस गेम में प्लेयर ने काफी अच्छे ना तो नाइट डी थ्री किया था चेक में, उसके बदले नाइट सी थ्री वेरिएशन किया है। नाइट सी थ्री में भी आप जीत सकते हो। Black played here knight F six. Black ने यहाँ पे नाइट के ऊपर दो अटैक किए, knight G E two white ने खेला है, नाइट इंटू ई फोर, ये पॉन सेक्रीफाइस भी किया, एक और पॉन सेक्रीफाइस। यहाँ पे सेवंथ मूव में एक पॉन दे दिया और व्हाइट ने सरप्राइज मूव किया है शॉर्ट कैसलिंग। देखिए यहाँ पे व्हाइट क्लियरली तीन पॉन डाउन है, तीन पॉन डाउन, लेकिन फिर भी गेम व्हाइट के हाथ में है, पूरी गेम व्हाइट के हाथ में। आप देख सकते हो after knight take C three, knight take C three, black चाहता है कि सारे पीसेस जल्दी से एक्सचेंज हो जाए। After bishop take C three, bishop take C three और ब्लैक ने कर दिया कैसल। अब आप बोलोगे कि सर इसमें तो हम तीन तीन पॉइंट डाउन हो गए और हमें कुछ फायदा नहीं हुआ, ब्लैक का कैसल भी हो गया और बहुत सारे माइनर पीसेस एक्सचेंज भी हो गए, तो उससे फायदा क्या मिलेगा। अब देखिए आप फायदा कैसे मिलेगा। क्यों जी फोर, जब आपके सारे पीसेस डेवलप है तो फायदा क्यों नहीं मिलेगा, एडवांटेज बहुत ही मिलता है। अब देखिए यहाँ पे हमने मेट की थ्रेट दी, ये पॉन पिन है उसका एडवांटेज हमें मिल रहा है। तो यहाँ पे फोर्स मूव मेट बचाने के लिए जी सिक्स है, ओनली ऑप्शन है जी सिक्स। जी सिक्स के बाद हम फिर से क्वीन डी फोर, और यहाँ पे कोई पॉसिबल मूव नहीं है चेकमेट सेव करने के लिए। तो ये final move queen D four के बाद ब्लैक रिजाइन, क्योंकि ये मेट इन वन है। नेक्स्ट मूव में अनअवॉइडेबल चेकमेट है। तो ये थी गेम danish gambit की तीसरी गेम। चलिए मैं अपनी खेली हुई गेम ली chess में आपको बताता हूँ, जैसे कि हम हर बार देखते आए हैं। तो दोस्तों यहाँ पे मैं आपको गेम दिखाऊंगा। D four Colle versus Kings Indian की गेम है। Simple knight F three, D six, knight C three, Kings Indian के अगेंस्ट में नाइट सी थ्री वेरिएशन खेलता हूँ। जी सिक्स और ई फोर सेंटर कंट्रोल करके। After B G seven, bishop A two, castle, bishop G five, C six, queen D two. Idea behind this move, bishop H six और सिंपल हमें बिशप एक्सचेंज करना है। Knight D seven, H three एक वेटिंग मूव है। डी फाइव, ई फाइव के सामने ऑलवेज डी फाइव मेरा बेस्ट मूव होता है। आफ्टर सी फाइव हम जी फाइव से जी फोर से अर्ली अटैक शुरू कर देते हैं। यहाँ पे ए सिक्स ब्लैक भी करता है कि वो भी चाहता है कि जल्दी से अटैक करे। Bishop H six, B five, black का प्लानिंग है बी फोर करके पॉन नाइट को हटा के नाइट टेक्स ई फोर करना, लेकिन मुझे पता है और मैंने कैलकुलेटर मूव किया है, बिशप टेक्स, किंग टेक्स और फिर यहाँ पे एच फोर एक और pawn sacrifice, knight takes G four, उसमें मेरा प्लान है एच फाइव, लेकिन यहाँ पे ब्लैक ने इस नाइट पे अटैक किया था और वो भी मैं जानता हूँ नाइट डी वन, लेकिन वो पॉन नहीं मार सकता। क्यों नहीं मार सकता कि after knight takes E four, queen E three और उसके किंग साइड जबरदस्त अटैक आ रहा है, तो उसने भी जानबूझ के पॉन नहीं मारा, नाइट को पीछे लिया डेवलप डिफेंस के लिए। After H five F four, pawn takes pawn, pawn takes pawn, pawn takes pawn उसके लिए भी जरूरी था, वरना नेक्स्ट मूव में पॉन टेक्स पॉन और नाइट पे थ्रेट आती है, तो उसने भी पॉन टेक्स पॉन किया, पॉन टेक्स पॉन, नाइट, उस नाइट से पॉन पे अटैक किया, नाइट से डिफेंड किया। After bishop takes pawn, rook G eight, pinning discover की थ्रेट है, king H eight, queen E three, one more pawn sacrifice, लेकिन उसने नहीं एक्सेप्ट किया। नाइट एच सेवन और नाइट एच सेवन को फिर से पिन कर दिया। रुक ए सेवन से उसने डिफेंस किया। यहाँ पे queen G three attacking move, यहाँ पे एक ब्रिलियंट मूव है नाइट एच सेवन। ऑलरेडी मेरे नाइट पिन हो चुका था, मैंने सोचा कि मेरा नाइट तो ट्रैप है, मर भी गया, उसे कोई सपोर्ट भी नहीं आ रहा है, लेकिन यहाँ पे मुझे एक बेस्ट मूव मिली कि नाइट टेक्स नाइट, अगर वो मेरा रूक टेक्स क्वीन मारता है तो पहले knight takes rook discover check आता है और उसके बाद में मैं उसका दूसरा रूक मार दूंगा, तो यहाँ पे मुझे ज़्यादा एडवांटेज मिल रहा है, इसलिए उसने क्वीन नहीं ली और बिशप टेक्स नाइट लिया, सिंपल क्वीन एच टू और यहाँ पे queen G four, knight E three और बिशप जानबूझ के मूव करवा रहा है क्योंकि पता है कि वो ई फोर खेलेगा और उसने ई फोर खेला तो queen takes D six line opening वाली मूव थी, उसमें रुक को बचाना पड़ा और फिर बिशप बचा लिया। आफ्टर ये फिर सिंपल गेम हो गई लॉन्ग कैसल और हम सिंपल पॉन प्लस हो गए थे और दो पॉन प्लस के बाद गेम इजीली, लेकिन कुछ और भी सेक्रीफाइस इसमें करने पड़े हैं। After king F five bishop D six sacrifice, king takes और रुक टेक्स, ये सिंप्लीफाई के लिए सेक्रीफाइस था, ना कोई कोई कॉम्प्लिकेटेड। यहाँ भी मेरा ए टू पॉन में बचा नहीं सकता तो काउंटर में मैंने रुक जी फोर किया, मेरी नेक्स्ट थ्रेट थी पॉन टू एफ थ्री और पॉन में वापस ले लेता, लेकिन उसने किंग हटा दिया तो कोई बात नहीं, रुक चेक और फिर रुक जी फोर से रुक बी फाइव से उसका बी फोर पॉन पे फोर्स, यहाँ पे सिंपल एंड गेम और इसमें ब्लैक ने रिजाइन कर दिया और क्लियरली विन आप देख सकते हो दोस्तों। तो ऐसे बहुत सारे गेम्स आपको देखने को भी मिलेगी और सारे ओपनिंग्स, बहुत सारे ओपनिंग्स आपको मेरी चैनल में सीखने को मिलेंगे। तो नेक्स्ट वीडियो में मैं danish gambit की और भी बहुत सारे गेम्स आपको बताने वाला हूं, तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए और जो भी वीडियो आपको पसंद आता है तो लाइक बटन जरूर दीजिए। Thank you. जय हिंद, जय गुजरात।